Hello Everyone, आप सभी का हमारे YouTube चैनल JK Commerce Classes में स्वागत है आज हम आपके साथ नेता जी सुभास University of Technology के PhD की नोटिफिकेशन को डिसकस करेंगे अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया है तो उसे सब्स्राइब कर लिजे और उसके पगल में जो बेल आइकन दिया हुआ है उसको भी प्रस कर लिजे ताकि हमारे दोरा बनाएगे वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी इस वीडियो को गाइस यह है वो ओफिशल नोटिफिकेशन जो नेता जी सुभास उनिवर्सिटी आफ टेकनलोजी ने जारी की है इस उनिवर्सिटी ने पीएचिडी में एडमिशन के लिए आवेदन मांगे हैं मैं इस वीडियो के मादम से important information आपके साथ साजा कर रहा हूँ उमीद है कि आपको कम टाइम में पूरी जानकारी मिल जाएगी अगर पीएचिडी की eligibility पर गौर करें तो यहाँ admission लेनी के लिए आपके पास संबंदित विशे या related subject में कम से कम साथ प्रतिशा तंकों के साथ master degree और bachelor degree होनी चाहिए अगर आपके साथ प्रतिशा तंक master degree में और bachelor degree में है तो आपका काम चल जाएगा और आप form apply कर सकते हैं अगर हम PhD में subject की बात करें कि किन किन subject में seat available है तो वो है electronic and communication engineering, instrumentation and control engineering, electrical engineering, mechanical engineering, computer science and engineering, information technology, biology, biological science and engineering, physics, chemistry, mathematics, English और management subject में visit available है University PhD करने वाले student को कई सारी fellowship देती है जिसमें से पहली है research scholar with university teaching come research fellowship दूसरी है research scholars with fellowship from other sponsored agency like UGC, TST, CSIR, DBT और ICMR और तीसरी है research scholar without any fellowship यहाँ 75 candidate को TRF दिया जाएगा TRF पाने वाले student को हर महीने 45,000 रुपर fellowship मिलेगी TRF के तहत आपको university में पढ़ाना होगा इसके बदले university आपको 45,000 रुपर पर मंद पे करेगी इसके अलावा AICTE की fellowship भी उपलब्द है इसके तहत आपको 12,400 रुपर हर महीने मिलेंगे अगर आपको कोई sponsored fellowship नहीं मिलती है तो भी university आपको 75,000 रुपर पर मंद पे मेंट करेगी इसका मतलब यह है कि अगर आप इस university में अड्मिशन पाल लेते हैं तो आपको 75,000 रुपर हर मेना पे मेंट जरूर मिलेगी अगर हम selection procedure की बात करें तो selection procedure return exam और interview के बेस पर होगा अगर हम application fees की बात करें तो सभी category के लिए जो application fees decide की गई है वो है 1000 रुपर admission form जमा करने की जो last date decide की गई है वो है 3 अगस्ट 2020 आप 3 अगस्ट 2020 तक अपना application form और 20 जमा कर सकते हैं form जमा करने के लिए आपको इसकी official website पर जाकर अपना registration करवाना होगा registration का link में description box में दे रहा हूँ आप link पर click करके अपना form भर सकते हैं और अगर आपको इसकी पूरी जनकारी चाहिए तो आप हमारे telegram channel JK Commerce Classes को join कर सकते हैं वहाँ हम इस university दोरा जारी की गए brochure को upload कर देंगे तो आप हमारे telegram channel को join करके उस brochure को get कर सकते हैं I hope guys कि आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो में किसी तरह की कोई कमी लगी हो तो comment box पर अपना suggestion दे सकते हैं हम आपके suggestion का wait करेंगे और guys अगर आपको हमारी वीडियो इंफर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को like करिए, share करिए, comment करिए और साथ हमारे channel JK Commerce Classes को subscribe करिए और उसके बगल में जो bell icon दिया हुआ है उसको भी प्रस करिए ताकि हमारे दोरह बनाएगे वीडियो के notification आपके पास सबसे पहले पहुचे तो thank you so much guys